दोस्तों, भूगोल की सीरीज में इसके पहले हम लोगों ने अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा पढ़ लिया था। अब अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा में जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को या प्रमुख तथ्यों को समझने का प्रयास करते हैं, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी थी जो अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा पढ़ने के बाद ही हम उसे बेहतर समझ पाते या बेहतर तरीके से कर पाते। चलिए उसके ही प्रोसेस में और आगे बढ़ते हैं। तो <clears throat> हमने पढ़ा था अक्षांश रेखा के बारे में, तो ये नहीं पढ़ा बताना आपको अक्षांश रेखा क्या है, अक्षांश रेखा किस लिए होता है। तो सबसे पहले अक्षांश रेखा से जुड़े हुए कुछ तथ्य थे जो मैं आपको रिवीजन भी करा दे रहा हूं और समझाते हुए चल रहा हूं। देखिए, जो अक्षांश रेखा थी वह भी क्या होती है, एक वृत्ताकार पथ में होती है। जैसे भूमध्य रेखा के समानांतर दोनों गोलार्धों में खींची जाने वाली काल्पनिक रेखा को हम क्या कहते हैं, अक्षांश रेखा कहते हैं। ये अक्षांश रेखा क्या होती है, वृत्ताकार होती हैं। लेकिन जिनके वृत्त होते हैं वो लगातार क्या होते हैं, वृत्त ऊपर ज्यों ज्यों ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं उनकी लंबाई क्या होती है, कम होती जाती है। इसलिए जो सबसे बड़ा अक्षांश रेखा होता है वो भूमध्य रेखा होता है। ठीक, इसे विषुवत वृत्त कहते हैं। जैसे कहते हैं आर्कटिक वृत्त, कर्क वृत्त। वृत्त क्यों कहते हैं पता है आपको? ये रेखा भी है, वृत्त भी है, क्योंकि देखिए एक वृत्त का निर्माण करती है। ये क्या करती है, एक वृत्त का निर्माण करती है। इसलिए आर्कटिक रेखा, आर्कटिक वृत्त, कर्क रेखा, कर्क वृत्त, विषुवत रेखा, विषुवत वृत्त। तो वृत्त का तात्पर्य यही है कि क्या होता है, यहाँ से देख रहे हैं आप, जो ये राउंडिंग होती है ये वृत्ताकार होते हैं और ज्यों ज्यों ऊपर की तरफ बढ़ते जाते हैं तो इनकी लंबाई क्या होती है, कम होती जाती है और ध्रुवों पर जाने के बाद ये शून्य। तो जब 179 की बात करते हैं अक्षांश रेखा, तो क्या करते हैं, ये जो वृत्त होती है ये लंबाई कम होते होते जब 90 डिग्री देशांत अक्षांश रेखा पहुंचता है तो क्या होता है, वह नील या बिंदु के रूप में हो जाता है। इसलिए वह वृत्ताकार नहीं हो पाता, इसलिए इनकी संख्या 179 भी पर। तो मैंने आपको समझा था कैसे। तो अब इससे क्या चीजें हैं, इससे हमें ताप कटिबंधी, अक्षांश रेखा से हमें ताप कटिबंधी का ज्ञान होता है। ये ताप कटिबंधी क्या है वो देखिए अभी तो समझ लेते हैं, फिर बाद में जब सूर्यातप इंसुलेशन पढ़ेंगे तो वहां भी हम लोग जान जाएंगे कि ना थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे अभी आगे भी पढ़ना है, पीछे पढ़े भी होंगे, पृथ्वी अपनी धुरी पर 23.5 डिग्री झुकी हुई है और एक साल में ऋतु परिवर्तन होती है। तो ऋतु परिवर्तन होने के साथ ताप में भी अंतर आता है, कभी तेज धूप होती है, कभी तेज ठंड लगती है। तो जब तेज धूप लगती है इसका मतलब सूर्य का जो विकिरण होता है, सूर्य ताप जो होता है वो ज्यादा प्राप्त होता है, और जब कम हो जाता है तो कम हो जाता है। तो अक्षांश रेखा पर जो मौसम होते हैं, जिस अक्षांश रेखा पे मौसम है वह पूरा दिन हो या रात, उस अक्षांश रेखा पे मौसम वही रहेगा, जबकि देशांतर रेखा में समय क्या होता है, बदलता रहता है और अलग अलग देशांतर रेखा पे अलग अलग प्रकार के मौसम हो सकते हैं। लेकिन अब जैसे 23 डिग्री अक्षांश रेखा पे, अगर 23 डिग्री अक्षांश रेखा पे सूर्य की किरणें सीधी पड़ रही हैं तो पूरे ग्लोब पर जहां जहां 23 डिग्री उत्तरी गोलार्ध की बात है, उत्तरी गोलार्ध में तो वहां वहां 23 डिग्री पर सूर्य किरणें सीधी पड़ेंगी, उत्तरी गोलार्ध उत्तरी, दक्षिणी में दक्षिण। इसका मतलब यह है कि ये वृत्ताकार है। यहाँ पे जिस अक्षांश रेखा पे जैसा मौसम होगा वैसा उस रेखा पे स्थित सभी स्थानों पर होगा, चाहे वो जिस स्थान पर हो। अब आते हैं देशांतर रेखा की बात करते हैं। तो देशांतर रेखा में इसके ठीक विपरीत क्या है कि वहां पे जैसे यहाँ पे इस अक्षांश रेखा पे या इस अक्षांश रेखा पे मौसम कुछ है, इस पे कुछ है, क्योंकि वह अक्षांश रेखा दोनों गोलार्धों में फैली है ना भैया, सॉरी देशांतर रेखा, क्योंकि दोनों ध्रुवों को मिलाने वाली अर्धवृत्ताकार जो रेखा है उसे क्या कहते हैं, देशांतर रेखा कहते हैं। तो लेकिन एक ही देशांतर रेखा पे अलग अलग प्रकार के मौसम हो सकते हैं, जबकि एक अक्षांश रेखा पर एक ही प्रकार के मौसम दोनों गोलार्धों में होंगे, लेकिन यह देशांतर रेखा के साथ जरूरी नहीं है। अब इसमें सूर्यातप क्या होता है, अलग अलग प्राप्त होता है, इसलिए हर जो अक्षांश रेखाएं होती हैं वहां से हमें ताप कटिबंध का भी ज्ञान होता है। जैसे ऊष्ण कटिबंध, उपोष्ण कटिबंध, शीत कटिबंध। ये उष्ण कटिबंध क्या है, आपने पढ़ा था कि 23 डिग्री भूमध्य रेखा से 23 डिग्री ऊपर 23 डिग्री नीचे सूर्य किरणें सीधी चमकती हैं। जब सीधी चमकती हैं तो सूर्यातप ज्यादा प्राप्त होगा। जब सूर्यातप ज्यादा प्राप्त होगा उस स्थान को हम क्या कहते हैं, बताइए, आपको याद होगा, उस स्थान को हम कर्क रेखा कहते हैं। कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का सूर्यातप हमेशा पूरे वर्ष प्राप्त होता है, तो उस स्थान को हम उष्णकटिबंधीय क्षेत्र कहेंगे। उसके ऊपर 23.5 से 66.5 उपोष्ण कहेंगे, फिर ऊपर 66.5 से ध्रुव तक शीत कटिबंध कहेंगे। ये दोनों गोलार्धों में है। और इनका क्या है, अब ये पूछ लिया अक्षांश रेखा क्यों पढ़ते हैं, तो अक्षांश रेखा के पढ़ने की जरूरत पड़ती है वो इसलिए पड़ती है ताकि हमें ताप कटिबंध का ज्ञान हो सके। उससे हम ताप कटिबंध के बारे में जानकारी ले सकते हैं। आगे हम पढ़ेंगे हम लोग, तो आप समय और मौसम देख के बता देंगे इस समय सूर्य किस रेखा पर सीधी चमक रहा होगा, उसका भी रूल है वो आपको लिखवा देंगे। एक दिन में सूर्य कितना डिग्री भ्रमण करता है, चलता है पृथ्वी के घूर्णन के कारण। ठीक है, अब आगे आते हैं देशांतर रेखा। तो देशांतर रेखा से कल हमने जो पढ़ा था, पिछली कक्षा में हमने पढ़ा था, वहां पे हमने ये सीखा कि वहां पे जो देशांतर रेखा समय कटिबंध का ज्ञान कराता है। समय कटिबंध क्या है, इस समय यहाँ इतना बज रहा है तो वहां कितना बज रहा होगा। ठीक, अब जैसे भारत का, किस देश का, भारत का उसका स्थानीय समय एक है, अब आप बताएंगे श्रीलंका, क्योंकि एक ही स्थान पर है। तो इस प्रकार जो टाइम जोन है, जो देशांतर रेखा है, ये टाइम जोन बताता है, समय कटिबंध बताता है। क्या बताता है, समय कटिबंध की बात करता है, समय की बात करता है, जबकि अक्षांश रेखा से हमें ताप कटिबंध का ज्ञान होता है। तो दोनों रेखाओं का जो ग्रिड होता है यह पूरे ग्लोब पर इसका जाल फैला हुआ है। इसके पहले हम लोगों ने अध्ययन किया था। तो यह आपके लिए ज्यादा महत्वपूर्ण थी कि अक्षांश रेखा देशांतर रेखा को पढ़ ले, क्योंकि इसी आधार पर हम आगे भूगोल की चीजों को पढ़ेंगे और वह चीजें तब आपको समझ में आएंगी जहां हम इन शब्दों का प्रयोग करेंगे, क्योंकि पूरी ज्योग्राफी जो है पूरी वो फिजिकल ज्योग्राफी पे ही डिपेंड है। अगर आपको पता हो गया इस अक्षांश रेखा पे खूब ठंडी पड़ती है तो वहां के लोग कैसे होंगे, ठीक, वहाँ का जलवायु कैसा होगा, वहाँ के जानवर कैसे होंगे। भैया ठंडी लगी तो क्या करेंगे, जिस तरह से हम लोगों ने जैकेट पहना उसी तरह वहाँ के जानवर क्या करेंगे, जैकेट तो पहन नहीं सकते हैं, उनकी चमड़ियाँ मोटी हो जाएंगी और उनके शरीर पर घने बाल हो जाएंगे। तो इस तरह की तो बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, वहाँ के पेड़ पौधे कैसे होते हैं। तो अगर आपको फिजिकल ज्योग्राफी समझ में आती है, ये बेसिक समझ में आ जाता है, तो आगे की ज्योग्राफी आपके लिए और आसान हो जाएगी। इसलिए इन सभी चीज़ों को आप पढ़ते चलिए मेरे साथ, जो जो चीज़ें नोट्स के लिए बने आप नोट करते हुए चलिए, नोट्स बनाते हुए साथ में चलिए, और आपको नोट्स उपलब्ध भी करा दिया जाएगा। लेकिन अभी आप नोट्स अपने स्वयं से बनाते हुए चलिए, क्योंकि जो चीजें मैं समझाता हूं ये अगर आपको समझ में आ जाएगा तो आप आसानी से प्रश्नों को सॉल्व कर लेंगे। आप प्रश्न की बात करते हैं, अभी इस अध्याय को पढ़ लेते हैं, फिर एक दिन हम सारे प्रश्नों को भी सॉल्व कर लेंगे। फिर भी इक्का दुक्का प्रश्न जो है हम आपको बताते चल रहे हैं, पूछते चल रहे हैं। जैसे अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किस महासागर से होकर गुजरती है, और 0 अंश देशांतर रेखा, 0 अंश अक्षांश रेखा कहाँ पे मिलते हैं या किस महासागर में आकर आपस में मिलते हैं। तो इस प्रकार के जो प्रश्न हैं वो आप इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में बताइएगा या कमेंट बताइएगा, ताकि हमें भी पता चले आप मेरे साथ जुड़कर पढ़ रहे हैं अथवा नहीं। तो ये अक्षांश रेखा और देशांतर रेखा की जो मैंने संयुक्त रूप से जो चीज़ें बताई ये आपके लिए शायद महत्वपूर्ण था, शायद इसके विषय में आप पहले से परिचित रहोगे, नहीं भी रहोगे तो जान में ये इसकी आपके ज्ञान में थोड़ी सी वृद्धि कर दिया। इसके बाद अगले अध्याय में हम लोग पढ़ेंगे या अगले भाग में पढ़ेंगे कि पृथ्वी पर दिन रात कैसे होता है या पृथ्वी कैसे झुकी हुई है कि नहीं, इसके बारे में हम सभी लोग आराम से अच्छे से डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए अच्छा हाँ, आप टेलीग्राम पे और फेसबुक पे E-Learning With Durgesh, Telegram पे Durgesh sir सर्च करके बिना स्पेस दिए E-Learning With Durgesh join कर सकते हैं, और आप वहाँ पे भी आपको जो वीडियो के लिए इधर उधर जाना पड़ता है नोट्स के लिए, वो नहीं जाना पड़ेगा, वहीं आपको एक ही जगह की प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा। साथ में भारत की भूगोलिक स्लाइड भी चल रही है सरफराज के द्वारा, वो भी आप देखते रहिए और नोट्स बनाते रहिए। आप सभी साथियों तक ये पहुंचा दीजिए और शेयर भी कर दीजिए। ठीक, शायद आप इतना कर पाएंगे। जय हिंद, जय भारत।